दोस्तों स्वागत है मेरा इस नए व्लॉग में आज मैं आपको कॉंगेरा का जंगल दिखाने वाला हूँ ये धंतरी जिले के नगरी व्लॉग के अंदर गती गाम पड़ता है यहां पर काफी अवसदी के पौधे आपको मिल जाएंगे जैसे की विलिम हैं जिसको हम विलिम के नाम से जानते हैं जो त्यदिक बुखार आने पर इसको कूट कर इसको पिलाया जाता है यहां पर भाई लोग कुछ तोड़ रहे हैं यह जर्वेरी जैसा एक खाने का चीज होता है जिसे मुकईया के नाम से जानते हैं और इसके पत्ते को भी खाया जाता है यह काफी स्वाधिस्ट होता है की यका तो सुच रहूं मैं भी टेस्ट कर के देखों इसका स्वाथ कैसे होता है एक तोड़ के जरूर कहोंगा मैं कर आदे आदे differentiate पर या आपके देखते हैं कैसा लगता है आपके देख लेगा एक देख रहा हो तो लोग टेस्ट करने कि अ अब अब मत है यार अब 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 कर दोस्तों हम अभी वापस जा रहें हैं यह है कोंगेरा का जंगल अवसदियों से भरपूर कोंगेरा का जंगल दोस्तों यह है मोकया जो हम खा रहे थे उसको अभी मैं अपने हाथ में दिखा रहा हूं यह चबूतर जैसे दिख रहा है उसको मुनारा कहते हैं दोस्तों यह जंगल के चेतर और यह गाओं का चेतर है उसको बाटता है और कहां तक जंगल का चेतर है उसको दर्शाता है दोस्तों अभी आप जो इस्कीन पर जो पाउधा देख रहे हैं वह ऐसा ही कोई पाउधा नहीं है और नहीं वह गन्ना है यह है लेमन ग्रास दोस्तों जिसको उपयोग चाय में डालने के लिए होता है यह हमारे दोस्त भाइसियू के घर में है तो दोस्तों हम यहाँ पर आज कुछ हाउसवधियों को देखे यहाँ पर लेमन ग्रास था लिफोईलिम था और खाने के लिए एक मोगया था उसकी पत्ते को भी खाया जाता है दोस्तों हमारा यह वीडियो आप कैसे लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताईएगा मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई